दोस्तों क्या आपके पास इस तरीके से प्रोब्लम आ जाता है हॉमफुल एप ब्लॉक जैसा कि आप देख पा रहोंगे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा आपका जीबी वाटसब और वो आपका इंस्टॉल नहीं हो रहा है आपके समने Google Play Protect का यह प्रोब्लम आ जाता है अपने फाइल से आप एप्लिकेशन को इंस्टॉल करते हैं या आप टेलिग्राम से करते हैं या आप गूगल से करते हैं अगर आपके समने इस तरीके से प्रोब्लम आता है तो यहाँ पर आपको दो तरीके बताएंगे जिनने आप follow करिए और आपका सारा problem fix हो जाएगा सबसे पहला तरीका है कि आप यहां से back आजाएए हमने यहां पर यह problem solve कर ली है तो हम यहां से back आते हैं आप यहां पर दिखाई देखा कि मैंने gb whatsapp को download कर लिया है अब हम अगर इसे open करेंगे तो हमारा आसानी से यह open हो जाता है और mobile number डालके अपना हम login कर लेंगे लेकिन अगर आपका open नहीं होता है और आपका पहले से बहुत सारा chat है तो आपका chat भी delete नहीं होगा इस बात को भी आपको याद रखना होगा और आपका gb whatsapp open हो जाएगा आपको करना क्या होगा सबसे पहले आपको एक setting करना होगा वो आपको मिलेगा play store पर तो आपको play store को open कर लेना होगा Play Store को open करने के बाद इस तरीके से Play Store open हो जाएगा यहाँ पर आपका ID मिलेगा अपने ID पर क्लिक कर दीजी ID पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा Play Protect का अब आप इस पर क्लिक कर दें जिसे आप इसे बंद कर देंगे बंद करने के बाद यहां से बैक आजाएए बैक आने के बाद आपको फिर अपने application को install करना होगा जहां पर भी है आपका Google पर है या आपका टेलिग्राम पर है या आपके फाइल में है फिर आपको यह वाला problem दिखाई नहीं देगा लेकिन अ आपको यहां पर अपना Google open करने के बाद यहां पर आपको दिखाई देगा एक सर्च बार आइकन अब आप जो भी एपिके यूज करते हैं एफम जीबी या वाटसाप पर जीबी वाटसाप प्रो यह वाटसाप जो भी यूज करते हैं यहां पर जिसे भी अबडेट इन इं क्लिक करेंगे क्लिक करने की बाद सर्च करने के बाद आपके सम्नूeln जीबी वाटसाप का लेटेस्ट वर्जन यहां पर डिखाई देगा एक गीबी वाटसाप प्रो जैसा की आप देख पार होंगे और ठोड़ा सा जब आप नीचे आएंगे तो एक मिल जाएगा आपको उस पर आपको क्लिक करना होगा, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको इस तरीके से पेज निकल करा जाएगा, अब यहाँ पर आपको रिचे आना होगा, रिचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक बटन मिले का डाउनलोड एन अब डेट का, तो आपको वाला problem दिखाई नहीं देगा जो आपको ये वाला problem दिखाई देता है कि हमफुल एप ब्लॉक्ट और आपका application इंस्टाल नहीं होता है और आपको यहां पर एक बटन दिखाई देदा होगा more details है तो इस पर आपको एक बार क्लिक कर लेना होगा और यहां पर आपको एक बटन मिलेगा install anyway फिर आपको install anyway पर क्लिक करना होगा और आपका application इंस्टाल हो जाएगा फिर आपको कोई भी problem दिखाई नहीं देगा तो मैं असक करता हूँ अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो आज आप जान गया होंगे सीख गया होंगे और एक बात याद कि आपने जो play store के अंदर ये वाला जो setting आपने बंद किया था और जब आपका application इंस्टाल हो जाए तो आपको ये setting फिर से जाकर चालू कर देना होगा तो मिलते हैं next वीडियो में इस वीडियो के लिए इतना ही